Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So आज हम डिस्कस करने वाले हैं class nine science chapter one that is matter in our surrounding का नेक्स्ट टॉपिक, जिसका नाम है states of matter. ठीक है, तो यहाँ पर हम जो मैटर के स्टेट होते हैं वो कितने फाइव होते हैं, solid, liquid, gas, then plasma and fifth is Bose Einstein condensate. लेकिन चैप्टर में तीन ही स्टेट दिया गया है तो हम तीन ही स्टेट को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला स्टेट कौन सा है? Solid state. तो ये जो सॉलिड होते हैं ना, सॉलिड में जो पार्टिकल्स होता है आप देख सकते हो, सॉलिड में जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत ही पास पास होते हैं, एकदम क्लोजली पैक्ड होते हैं। तो जब पार्टिकल्स एकदम पास पास हैं तो इनके बीच का, पार्टिकल के बीच का जो अट्रैक्शन होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, वो कैसा होगा? वो कैसा होता है? स्ट्रॉन्ग होता है, क्योंकि पार्टिकल एकदम पास पास है और पार्टिकल के बीच का स्पेस बहुत ही कम है। आप देख सकते हो ये जो पार्टिकल के बीच का स्पेस दिख रहा है, बहुत ही कम स्पेस होता है इनके बीच में। और अगर बात करें इनकी मूवमेंट की, जो सॉलिड के पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है, उनका मूवमेंट कैसा होता है, वो एक ही जगह पर क्या करते हैं, वाइब्रेट करते हैं, क्योंकि पार्टिकल्स बहुत ही पास पास होते हैं, इसलिए उनका मूवमेंट कैसा होता है, वो एक ही जगह पर ऐसे हिलते रहते हैं, वाइब्रेट करते रहते हैं। अब हम देखेंगे जो सॉलिड होता है, सॉलिड का मेन प्रॉपर्टीज़। सो सॉलिड है fixed shape, fixed volume and fixed boundaries. ये जो सॉलिड होते हैं ना, सॉलिड का शेप, वॉल्यूम और बाउंड्रीज, ये तीनों ही फिक्स होता है। जैसे देखिए ये बोर्ड है, ठीक है, तो ये बोर्ड का शेप कैसा है, फिक्स है। अगर इसकी वॉल्यूम की बात करें तो ये इतना ही स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, तो वॉल्यूम भी फिक्स है। अगर बाउंड्रीज की बात करें तो क्या ये बोर्ड अपनी बाउंड्री को क्रॉस कर रहा है? नहीं, ठीक है, इसकी इतनी ही बाउंड्रीज है, ये अपनी बाउंड्री को क्रॉस नहीं कर रहा है। सो सॉलिड क्या होते हैं? सॉलिड है fixed shape, fixed volume and fixed boundaries. Then can't flow, solid flow नहीं करते हैं। देन सॉलिड इनकम्प्रेसिबल होते हैं, सॉलिड को हम कंप्रेस नहीं कर सकते, ठीक है, ये सॉलिड है, क्या मैं इसको कंप्रेस कर सकती हूँ? नहीं। So solid are incompressible. Then strong force of attraction between particles, ये एफ ओ ए क्या है? फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। तो पार्टिकल के बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है कैसा होता है? स्ट्रॉन्ग होता है। क्यों? क्योंकि पार्टिकल बहुत ही पास पास है, इसीलिए पार्टिकल के बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो कैसा होता है? बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है सॉलिड में। देन नेक्स्ट क्या है? Can't fill the container completely. Solid can't fill the container completely, मतलब आपने कोई कंटेनर लिया है और कंटे-, कंटेनर में कोई सॉलिड डालते हो। फॉर एग्जांपल मैंने एक बीकर लिया है, ठीक है, बीकर में मैं ये मार्कर डाल रही हूँ, तो क्या बीकर पूरा फिल हो जा रहा है, भर जा रहा है? नहीं, बीकर में जगह खाली है। सो, इसीलिए बोला गया है कि solid can not fill the container completely.
देन इसका example stone, wood, chair, computer etcetera. Then next state is liquid state. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो पार्टिकल्स है कैसे थोड़े दूर दूर है, यहाँ पर कैसे एकदम पास पास थे, क्लोजली पैक्ड थे, लेकिन लिक्विड में जो पार्टिकल्स होते हैं वो थोड़े दूर दूर होते हैं, मतलब इनके बीच में कैसे जगह होता है, ये फ्रीली मूव करते हैं। और बात करें फोर्स की, तो इनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो थोड़ा कम होता है एज कंपेरिजन टू सॉलिड। यहाँ पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन थोड़ा कम होता है क्योंकि यहाँ पर पार्टिकल्स कैसे थोड़े दूर दूर है, इसीलिए फोर्स ऑफ अट्रैक्शन थोड़ा यहाँ पर कम होता है। अब बात करते हैं मेन प्रॉपर्टीज़ की। So no fixed shape but fixed volume. यहाँ पर जो शेप होता है वो फिक्स नहीं होता है, मतलब आप लिक्विड को जिस भी कंटेनर, कंटेनर में डालोगे ना, वो उस कंटेनर का शेप ले लेता है। फॉर एग्जांपल आपने एक बॉटल में पानी डाला है, ठीक है, तो उस बॉटल का शेप ले लेगा। अगर आप किसी बाउल में वाटर को डालते हो तो उस बाउल का शेप ले लेगा। इसीलिए जो लिक्विड होता है उसका शेप फिक्स नहीं होता है। देन फिक्स वॉल्यूम, लेकिन वॉल्यूम फिक्स होता है। फिक्स कैसे होता है? फॉर एग्जांपल आपने एक बीकर लिया है, उसमें हंड्रेड एम एल वाटर है, ठीक है, बीकर में आपने हंड्रेड एम एल वाटर लिया है। अब आप क्या करो, उसी हंड्रेड एम एल वाटर को आप किसी बड़े कंटेनर में डाल दो, तो क्या बड़े कंटेनर में जब आपने डाला है हंड्रेड एम एल वाटर, तो क्या वहाँ पर वाटर का जो अमाउंट है वो बढ़ जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं होगा, हंड्रेड एम एल ही रहेगा बड़े कंटेनर में भी, ठीक है। इसीलिए जो लिक्विड होता है, लिक्विड का जो वॉल्यूम होता है वो फिक्स होता है। Then next, no fixed boundaries. Liquid का कोई फिक्स बाउंड्रीज नहीं होता है। आप लिक्विड को वाटर लो, वाटर को आप किसी भी सरफेस पे डाल दो, वो क्या करता है, वो फ्लो करने लगता है। तो लिक्विड की बाउंड्रीज नहीं होती है, बाउंड्री फिक्स नहीं होती है। देन कैन फ्लो, लिक्विड क्या करते हैं, फ्लो करते हैं। देन इनकम्प्रेसिबल, जो लिक्विड होते हैं वो भी कैसे होते हैं, इनकम्प्रेसिबल होते हैं। लिक्विड को हम कंप्रेस नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल आपने एक, एक लीटर की पानी की बॉटल लिया आपने, क्या आप उस बॉटल को, उसमें जो पानी है उसको कंप्रेस कर करके वाटर का अमाउंट कम करके और पानी भर सकते हो? नहीं, ठीक है, तो हम लिक्विड को कंप्रेस नहीं कर सकते, they are incompressible. Then next, force of attraction between liquid particles are weaker than solid while stronger than gases. तो यहाँ पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसा होता है लिक्विड में? सॉलिड से कम होता है लेकिन गैसेस से ज़्यादा होता है। हमने पहले ही देख लिया था क्योंकि पार्टिकल्स थोड़े दूर दूर होते हैं, सॉलिड के कंपैरिजन में यहाँ पर पार्टिकल थोड़े दूर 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 होते हैं, इसीलिए यहाँ पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन सॉलिड के कंपैरिजन में कम होता है लेकिन गैसेस के कंपैरिजन में ज़्यादा होता है। Then can't fill the container completely. So liquid भी कंटेनर को कम्प्लीटली फिल नहीं कर पाते हैं। जैसे हमने लिया है एक बीकर, ठीक है, बीकर में आप जितना पानी डालोगे पानी का अमाउंट उतना ही रहेगा, ऐसा नहीं है कि पानी अपने आप, आ, पानी का लेवल बढ़ जाएगा और वो कंटेनर फिल हो जाएगा, ठीक है, ऐसा नहीं होता है।
देन नेक्स्ट एग्जाम्पल हो गया water, milk etcetera. Then next state is gas. अब यहाँ पर जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो बहुत ही दूर दूर होते हैं और ये एकदम फ्रीली मूव करते हैं। यहाँ के पार्टिकल्स बहुत दूर दूर होते हैं, इसीलिए इन पार्टिकल के बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो बहुत ही कम होता है, बहुत ही कम होता है, वीक होता है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। और इन पार्टिकल के बीच का स्पेस देखिए बहुत ही ज़्यादा स्पेस है। अब इनको देखेंगे, इनका जो मेन प्रॉपर्टी है, no fixed shape, no fixed volume and no fixed boundaries. अब यहाँ पर शेप, वॉल्यूम, बाउंड्रीज तीनों ही फिक्स नहीं होता है, ठीक है। शेप की बात करें तो आप लिक्विड की तरह ही गैसेस को आप जिस, जिस भी कंटेनर में, अ, भरोगे वो उसका शेप ले लेगा। गैसेस को अगर आप, अ, सिलेंडर में भरते हो तो सिलेंडर का शेप ले लेगा, अगर आप पाइप में भरते हो तो पाइप का शेप ले लेगा, ठीक है। तो जो गैसेस होते हैं उनका शेप फिक्स नहीं होता है। देन वॉल्यूम भी फिक्स नहीं होता है इनका। अब इसे कैसे समझेंगे? फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने लिया है कंटेनर, ठीक है, ये छोटा कंटेनर है और एक ये बड़ा कंटेनर है। अब यहाँ पर देखिए इसमें हमने कोई भी गैस भरा है, ये छोटा कंटेनर, इसमें आप कोई भी गैस भर दो। फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पर भर दिया है, अ, वन के जी गैस, कोई भी गैस इसमें वन के जी हमने भर दिया। अब इसी गैस को आप इस बड़े वाले कंटेनर में फिल कर दो, तो क्या यहाँ पर भी गैस का अमाउंट वन के जी ही रहेगा? नहीं, वन के जी नहीं रहेगा यहाँ पर इस बड़े वाले कंटेनर में, क्योंकि गैस फ्लो करता है, वो क्या करता है, वो पूरा फैल जाता है, तो ये पूरा फैल जाएगा और जो गैस का अमाउंट है यहाँ पर, जो वॉल्यूम है वो कैसा होगा, यहाँ पर बढ़ जाएगा। ऑल राइट, इसीलिए जो, अ, गैस होते हैं उनका वॉल्यूम फिक्स नहीं होता है। Then next, no fixed boundaries, ठीक है, इनका बाउंड्रीज भी फिक्स नहीं होता, ये फ्लो करते रहते हैं। Then gases can flow, gases flow कर सकते हैं। Then they are highly compressible, जो गैसेस होते हैं वो हाईली कंप्रेसिबल होते हैं, गैसेस को हम कंप्रेस कर सकते हैं। आपने देखा होगा जो सिलेंडर में गैस भरा जाता है, जो सीएनजी होता है, ठीक है, सीएनजी का यूज़ कहाँ पर करते हैं, ऑटो में, बसेस में करते हैं। तो जब गैस फिल किया जाता है तो क्या गैस को कंप्रेस किया जाता है, ठीक है, कंप्रेस कर करके और अमाउंट में गैस फिल किया जाता है। तो जो गैसेस होते हैं वो हाईली कंप्रेसिबल होते हैं। Then force of attraction between particles are much weaker than those of solid and liquid. तो सॉलिड और लिक्विड के कंपैरिजन में जो गैसेस में पार्टिकल के बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो वीक होता है, क्योंकि यहाँ पर पार्टिकल्स बहुत ही दूर दूर होते हैं, इसीलिए पार्टिकल के बीच का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसा होता है, गैसेस में कम होता है, वीक होता है। Then gases can fill the container completely. अब जो गैसेस होते हैं वो कंटेनर को कम्प्लीटली फिल कर सकते हैं, फिल कर देते हैं।
यहाँ पर हमने देखा था इसमें से हमने गैसेस निकाल कर इसमें डाला, ठीक है, तो ये जो पूरा कंटेनर है पूरा फिल हो जाएगा गैसेस से, क्योंकि गैसेस फ्लो करते हैं, तो इसीलिए जो गैसेस होते हैं वो कंटेनर को कम्प्लीटली फिल कर सकते हैं। एग्जाम्पल हो गया air, oxygen, nitrogen, carbon dioxide. All right, so this is all about this states of matter, that is solid, liquid and gases. So I hope कि आपको ये टॉपिक समझ में आया हो। अगर वीडियो समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching this video.